नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Gupta dot com kitchen में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी जिसको खाने में आपको आलू टिक्की चाट सैंडविच दोनों का स्वाद मिलेगा और इसको बनाना भी बहुत आसान है। घर में ही पड़े सामान से इसको बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है और ये फटाफट से बनके तैयार भी हो जाता है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसको बनाना। तो नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, जिसका कि छिलका हटा के खूब अच्छे से इसको मैंने मैश कर लिया है। आप चाहें तो इसको ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है, दो हरी मिर्ची को बारीक काट के डाल दिया है। इसी के साथ इसमें हम कुछ मसाले भी डालेंगे। तो थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर और नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा चम्मच चाट मसाला का पाउडर डाल दिया है। बहुत थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे काली मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाले का पाउडर डाल देते हैं और इसी के साथ टेस्ट के हिसाब से नमक डाल के ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के अब इन सभी को खूब अच्छे से हम मिला लेते हैं ताकि जितने भी मसाले हमने डाले हैं वो आलू में अच्छे से मिल जाएं। तो आलू मसाला हमारा बन करके तैयार हो गया है। खूब अच्छे से मैंने इसको मिला लिया है। अभी इसको एक साइड में रख देते हैं और यहाँ पे मैंने छः ब्रेड लिए हैं। आप कोई सा भी ब्रेड ले सकते हैं, वाइट वाला या फिर ब्राउन वाला जो आता है वो भी ले सकते हैं। एक ब्रेड को हम लेंगे और इसको एक गिलास की सहायता से या फिर कटोरी, कटर, तो जिससे भी आपको काटने में आसानी हो उससे आप इसको काट के रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे ही ब्रेड के स्लाइसेस को ले लिया है, इसको काट लिया है और इसके जो साइड के बचे हैं किनारी वाली हिस्सा, इसका हम इसको पीस के पाउडर बना के इसको ब्रेड क्रम बना के रख लेंगे। फिर उसको किसी भी रेसिपी में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे ही काट लिए हैं। अभी एक ब्रेड के स्लाइसेस को मैंने लिया है, मतलब कि जो मैंने काट के रखा हुआ है उसके ऊपर हम आलू मसाला रख देंगे जो हमने बना के रखा हुआ है। खूब अच्छे से दबा दबा के इसके ऊपर हम आलू मसाला को इस तरह से लगा लेंगे और अच्छे से इसको सेट कर देंगे हाथों से दबा के। एक टिक्की का शेप इसको हमें दे देना है इस तरह से। और बाकी के ब्रेड के ऊपर भी हम इसी तरीके से आलू मसाला रख के तैयार कर लेंगे। तो ये बिल्कुल रेडी है टोस्ट करने के लिए। तो टोस्ट करने के लिए यहाँ पर मैंने एक पैन को रख दिया है गर्म होने के लिए। आप यहाँ पर चाहें तो घी या बटर जो भी आप खाना पसंद करते हैं वो आप ले लीजिएगा। यहाँ पर मैंने घी ले लिया है। घी को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो जैसे ही हमारा घी गर्म हो जाएगा तब हम इसमें आलू ब्रेड को इसके ऊपर रख देंगे सिकने के लिए। जो ब्रेड का साइड है उसे हम नीचे रखेंगे सिकने के लिए और थोड़ी देर इसको ऐसे ही हम छोड़ देंगे एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर, ताकि अच्छे से ब्रेड जो है नीचे से क्रिस्पी हो जाए।
तो जब तक हमारा ब्रेड उधर सिक रहा है, तब तक हम आगे की तैयारियाँ कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दही ले लिया है और दही को मैंने खूब अच्छे से फेंट लिया है। और दही यहाँ पे हमें गाढ़ी लेनी है, पतली दही हमें यहाँ पर नहीं चाहिए। और दही में मैंने दो से तीन चम्मच शुगर पाउडर डाल दिया है। अभी शुगर पाउडर को भी दही में हम खूब अच्छे से फेंट लेते हैं। तो ये हमारा दही का मिश्रण तैयार है। अभी इसको एक साइड में रख देते हैं। इधर हमारा ब्रेड भी अच्छे से सिक गया है, क्रिस्पी हो गया है खूब अच्छे से। तो इसको हम इस तरह से पलट के इसकी साइड को चेंज कर देंगे और जो हमारा आलू मसाला है ताकि वो भी थोड़ा सिक जाए। इस साइड भी हम एक से डेढ़ मिनट के लिए सेक लेंगे और इसको हल्के हल्के इस तरह से कलछी से दबा देंगे ताकि आलू जो है अच्छे से ब्रेड के ऊपर सेट हो जाए। वैसे तो हमने हाथों से दबा के इसको अच्छे से सेट कर ही लिया है, फिर भी थोड़ा सा इसको हम और सेक लेंगे। तो ब्रेड और आलू दोनों साइड से अच्छे से सिक गए हैं। तभी चलिए इसको हम निकाल लेते हैं। तो इसको निकाल के मैंने एक बर्तन में ले लिया है, रख लिया है। तो ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में ही, एकदम क्रिस्पी से सीख कर तैयार हो गए हैं। तो अभी इसको रख देते हैं और फटाफट से एक तड़का बना लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने एक तड़का पैन ले लिया है, उसमें हम एक चम्मच तेल को रख देंगे गर्म होने के लिए। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तब उसमें हम आधा चम्मच सरसों के दाने डाल देंगे और खूब अच्छे से इसको हमें चटका लेना है। उसके बाद में थोड़ा सा हम जीरा डाल देंगे, जीरे को भी चटका लेंगे। और यहाँ पर मैंने तीन चम्मच ले लिया है मूंगफली के दाने, बिना छिलके वाली मूंगफली के दानों को मैंने हल्का सा कूट के इसको ले लिया है। थोड़ा सा इसको हम पका लेंगे, हल्का सा इसका जब कलर चेंज हो जाएगा उतनी देर तक हमें इसको पका लेना है। उसके बाद में इसमें हम थोड़ा सा कड़ी पत्ता और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के इसको इस तरह से मिक्स दे देंगे। तो ये हमारा तड़का बन करके रेडी हो चुका है। अब आलू ब्रेड को ले लेते हैं, जो कि हमने टोस्ट करके रखा हुआ है। इसके ऊपर हम दही को लगाएंगे, जो कि हमने पहले से ही फेंट के रखा हुआ है। इसके ऊपर हम ब्रेड के जो साइड वाला हिस्सा है उसके ऊपर हम दही को अच्छे से लगा देंगे इस तरह से। और उसके बाद इसमें हम तड़के को डाल देंगे, जो कि तड़का हमने बना के रखा है उसको डालेंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ी-थोड़ी हरी चटनी भी डाल सकते हैं। वैसे तो ये बिना चटनी के ही बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। तो लीजिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। तो आप इसको एक बार से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.